हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी के मन में अब क्वेश्चन अराइज हो रहे होंगे कि NEET entrance examination की counselling की डेट अब कब तक अनाउंस होंगी। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने परमिशन दे दी है कि NEET entrance examination UG और पीजी की ऑल इंडिया की counselling अब आप स्टार्ट कर सकते हैं। जो आपका क्राइटेरिया था, जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने रखा था, उसको सुप्रीम कोर्ट ने पर्टिकुलरली इस ईयर के लिए अप्रूव करके आपको counselling बढ़ने के लिए परमिशन दे दी है। अब स्टूडेंट्स के मन में डाउट यहाँ पे कि यूजी और पीजी की counselling की डेट्स कब तक यहाँ पे अनाउंस की जाएंगी। तो कल यहाँ पे एमसीसी की तरफ से जैसे कि एक नोटिस रिलीज़ किया गया था, जिसमें एमसीसी ने क्लियरली वही चीज़ यहाँ पे एक्सप्लेन की थी जो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट यहाँ पे था। पब्लिक नोटिस में सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट भी वहाँ पे दिया हुआ था। तो counselling की जो डेट्स हैं आपकी एमसीसी की, अब जल्द से जल्द आपकी बात करें तो एक दो से तीन दिन में, जैसे कल मैंने आपको बताया था, counselling की डेट्स आपकी आ सकती है और counselling आपकी नेक्स्ट वीक के पहले पहले स्टार्ट हो सकती है। क्योंकि अब सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट आने के बाद अगर इस counselling की प्रोसीजर को और भी डिले किया जाएगा तो यहाँ पे स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम जो है वो ये क्रिएट कर सकता है, because आपका जो सेशन है उस सेशन पे भी इसका इफेक्ट यहाँ पे पड़ेगा। तो आप लोगों के लिए जैसे बात करें अलग-अलग स्टेट में जो है वो counselling यहाँ पे स्टार्ट की जा चुकी है। सिमिलरली उसी तरीके से अब एमसीसी अपनी counselling जल्द से स्टार्ट करेगा, क्योंकि एमसीसी की ऑल इंडिया 15% एमबीबीएस बीडीएस की counselling के बाद और आयुष की counselling भी यहाँ पे स्टार्ट होगी, जो कि एमसीसी के राउंड वन के रिजल्ट के डिक्लेयर के साथ साथ यहाँ पे स्टार्ट कर दी जाती है। उसके बाद कई सारे स्टेट जो होते हैं वो अपने एमबीबीएस बीडीएस की counselling के बाद आयुष की counselling यहाँ पे कंडक्ट कराते हैं, उसमें भी यहाँ पे टाइम लगता है। तो अगर आपसे बात करें कि सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया और सुप्रीम कोर्ट ने जो जजमेंट अपना दिया, तो आप मान के चल सकते हैं कि इस वीक, आने वाले वीक के पहले पहले आपकी counselling की डेट आ जाएंगी और आपकी counselling के रजिस्ट्रेशन भी यहाँ पे स्टार्ट किए जाएंगे। Because यहाँ पे अब कोई भी देरी नहीं हो सकती, because जो आपका रिजर्वेशन के रिगार्डिंग जो केस पेंडिंग था उसका भी जजमेंट यहाँ पे आ गया था। तो आप लोग अपनी counselling के रिगार्डिंग डॉक्यूमेंट्स तैयार आप लोगों के होंगे ही। तो मैं बस इतना ही बताना चाहूँगा कि आपके इस वीक तक आपकी अपडेट यहाँ पे आ सकती है। Thank you.